हेग गाईज वेलकम बैक टू सुपर फॉस्ट इंगली सकेट में दोस्तों आज की इस वीडियो के इंदर आपको इस्पेशली में आज आज आपको टेस्ट जो है मैंने बनाया है इसमें आपको डारेक्ट इंडरेक्ट, इडियम्स, फ्रेजिस मिलेगा, स्रूनियम्स, अंट इसमें आपको देखने को मिलेगा तो वीडियो को कहीं पर भी स्किप नहीं करना है वीडियो को सुरू करने से पहले आप लाइक जरू करतीजेगा अब देखिए मैं सुरू आत कर देता हूं और पहला क्वश्चन है इसका जवाब आप लोग सभी देंगे कि इसका डारेक् से कर पाएंगे तो देखो मैं इन सभी में 21 से 45 तक में बर्व को चेंज करूँगा और मैं आराम से अपने ABCD आप्शन को पढ़ूँगा भी नहीं बस मुझे पता है बर्व को मैं देख लूँगा और बर्व में ही मुझे कहीं गलती नजर आ जाती है यहां पर आप देखे बी और डी वाले में बी और डी वाले इन दोनों में जो हैड दे रखा है अब आप मुझे बताएंगे कि इसमें राइट आंसर बी होगा या डी होगा आराम से पढ़ लिजेगा कुछ गलती नहीं करना है इसलिए मैंने यह 21 आपके लिए छोड़ रखा है कि बी और डी में इंदर चाचा को बोलते हैं अन्ना राइट भाई को जातर अंकल को ही बोलते हैं अन्ना तो डैबिड सेट टू अन्ना मॉना बिल ली फॉर हर नेटिव प्लेस टुमोरो जब यह इस तरह का सेंटेंस आपके नजर में आ जाए तो क्या आपको कुछ समझ में आता है तो देखो यहां पर टूमोरो को चेंज नहीं किया गया है नहीं यहां पर चेंज किया गया है अम मैं आगे बढ़ जाता हूं मुझे पता यह जो बिल होता है वो बिल बोड में जाता है सेल का शुड हो जाता है का इनका कुड में का मायट होता है तो यह पास्ट होते हैं इनका change होता ही होता है तो bill का तो बुड हो गई होगा तो देखो यहां पर कोई बुड बगरा नहीं दे रखा तो यह गलत हो जएगा बाकी यह बचा तो आपका डी हो जगा देखो बिल का यहां पर बुड कर रखा है तोमरों को the next day कर रखा है बस आपको इसी तरह से check करना ना चाहिए बाकी चारों को आपको पढ़ करके वहां पर बनाना नहीं है आगे बढ़ जाएगा आगे लिखा हुआ है I said to him मैंने उससे का why are you working so hard देखो जब भी आप इस तरह के sentences को पढ़ा करें तो जब भी कभी अगर आपको reported speech में अगर ये wh बगरा दिख जाए ना तो जब भी आप इसका indirect बनाएंगे तो ये wh ही conjunction बन जाता है और conjunction के बाद तुरंत subject आता है बर्व नहीं आती है डबलो एच के बाद directly conjunction अगर वो डबलो एच होता है तो बर्व आता है सॉरी subject आता ना के बर्व अब आप इन्हें देखेगा यहाँ पर ये दो को y के बाद सभी में subject है तो ये तो rule एकदम इसने पालन किया चलो मैं check कर लेता हूँ यहाँ पर क्या क्या गलती है अब आप देखेगे अब आप इसे देख रहे होंगे और इसको समझ येगा इसमें क्या दिरक है देखेगा जब भी कभी अगर ये डबलो एच टाइप होता है तो set to जो होता हो asked में change होता है और बाकी आप देख लीजेगा इसका तो बहुत simple है बनना तो बाकी इसमें ये हो जाएगा why he was working so hard देखो a और b इन दोनों में same है तो a या भी कह सकते हैं दोनों ही same option आप सन आगे तो ये देखेगा set to जो होगा वो asked में बदल जाएगा और wh जो होता हो इसका conjunction बन जाता है इसके बाद simple चलता है simple है तो simple he said to her what a cold day जब आप इसे पढ़ेंगे तो ये मैं आपके लिए छोड़ देता हूँ एक special मैंने ये आपके लिए छोड़ रखा है और बताएगा कि इसमें इसका right answer क्या हो जाएगा ठीक है पहले में clear कर देता हूँ ये देखो what a cold day अगर इस तरह का कोई भी sentence आ जाए तो थोड़ा सा आप इसे पैचाल लिजेगा कि इसमें क्या हो सकते देखो यहाँ पर what a cold day कितना ठंडा दिन है तो आप इस समझ सकते है set to जो होगा को told में तो बदल नहीं सकता क्योंकि एक्सक्लेम्ड है आप आस्तर रे चकित रह गए ठीक है एक्सक्लेम्ड यहाँ पर दे रखा है set to cut ठीक है तो एक्सक्लेम्ड ही हम यहाँ पर लगाएंगे तो यहाँ पर देखो a वाला तो हो ही नहीं सकता बाकि आप देखेगा जब आप बहुत खुशी के मार यह बोलते है ओ मा कितना ठंडा दिन है तो आप बताओ सौरो वाली तो कोई बात ही नहीं हो सकती मैं दुखी वाली तो कोई बात ही नहीं हो सकती अब यह बचा है आपके लिए अब मैं आप से मैं पूछता हूँ बताओ B वाला है या डी वाला है इन दौनों में से आपको जबाब देना है इतना तो आप कर लेंगे मुझे ये तो बरोसा है चलो मैं आगे बढ़ जाता हूँ आगे 25 और ये आप देखेगा 25 बाले में क्या होगा ये लखाया का दा टेलर सैट टू हिम ये जब आप देखेंगे तो मुझे पता है कि még बिल गजो होता है वो बड में चेंज हो जायगा तो बड में अगर चेंज होगा तो इसमें तो कई बड देही नहीं रखा जिसमें बन नहीं देर रखा उसे आप हटा देंगे जब हटा देंगे तो इनको जवाब पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि यहां पर देखो जब यह interrogative होता है तो या तो conjunction में if लगाते हैं या weather लगाते हैं तो देखो इसमें तो that लगा रखा है तो ये तो एकदम गलत हो जाएगा तो या तो if या weather तो देखो इन c और d वाले में से एक हो सकता है तो आप ऐसे ही पेचाना c किएगा तो यह हो जाएगा he would have he would like to नहीं होगा क्योंको ऊपर कोई भी like बर्व इस्तमाल नहीं की गई है तो अगर कोई शब्द extra आ रहा है मतलब वो गलत हो जाएगा जो active में नहीं है जो direct में नहीं है वो indirect में नहीं आ सकता है हाँ जो adverb का change तो होता है लेकर like कोई adverb थोड़ी होती है तो देखो d वाला जो गलत हो जाएगा क्योंको इसमें like एक extra दी रखा है तो इसलिए आपका जो c वाला है वो एकदम सही हो जाएगा तो आप बस eliminate करना सीख जाएगे तो active हो या direct indirect हो आप सही करेंगे आगे लेका he said to the interviewer could you please repeat the question मुझे ये पता है कि जो could अगर दे रखा है already past में ही दे रखा है तो उसका वही रहता है कुड का कुड ही रहता है तो इसमें आपको चिंता वाली कोई बात नहीं होना चाहिए अब आप ये देखेगा मुझे पता ही ये interrogative है तो जिसमें कि जो conjunction लगेगा वो if या weather लगेगा तो देखो B वाले में याँपर कोई भी conjunction नहीं दे रखा है तो ये गलत हो जाएगा B वाले में जब नहीं है यहाँपर देखो A और D वाले में if दे रखा है जिन पर हम चच्चा कर रहे हैं ते बिरकुल सही है तो अब आप इन्हें देख सकते हैं कि he requested the interviewer if he could देखो भाया ये लिख रहा है please request और यहाँपर लिखा है he could repeat the question तो मैंने क्या बोला जब ऐसी अगर कोई भी situation फस जाए तो मुझे पता है could you please request आपको पता है इस please का sense के according यहाँपर requested आया था तो please को आप यहाँसे हटा देंगे जब आप indirect बनाएंगे तो indirect बनाएंगे तो यह हो जाएगा you का interviewer ही है तो he का यहाँपर subject हो जाएगा he तो he could repeat the question इसलिए आपका यह वाला जो d वाला हो एकदम से प्लीज के according ही यहाँपर requested हम नहीं लगाया है तो इसलिए please वहाँसे हट जाएगा आगे देखेगा 27 he said be quiet and listen to my words जब भी आप इस तरह के कोई भी sentence देखें तो आपको समझ बयाना चाहिए be quiet आपको पता है बर्फ की first form है तो बर्फ की first form से अगर कोई भी यह जो inverted comma वाला part अगर start होता है तो उसके लिए conjunction to लगाते है तो यहाँ पर देखें कोई that बगरा नहीं आता conjunction क्या लगाते है to लगाते है तो देखो इसमें यहाँ पर b से पहले कोई भी conjunction नहीं लगा रखा है to तो देखो यह वाला गलत हो जाएगा इसमें भी b से पहले कोई conjunction यह गलत हो जाएगा यहाँ पर भी नहीं दे को यहाँ पर दे रखा है B से पहले 2 तो इसलिए आपका A वाला right answer हो जाएगा Is that clear? सभी को दीरे-दीरे समझते जाएगा बारवर में उनी शब्दों को बोलू तो वो ठीक बात नहीं है आगे देखो He said to me I have often told you not to play with fire है अगर कभी आ जाए तो यह change होता है है तो आपको पता है न इसमें यह दोको that के वाद यह हैस कर दे लिए नहीं है यहाँ पर तो हैड होना चाहिए चाहे हैज हो चाहे है वो उसका हैड में change होता है तो यहाँ पर तो कोई हैड नहीं दे रखा अब आप और बात करें दोको इसमें कोई head नहीं है तो ये गलत हो जाएगा बाकि नीचे वाले में देखो कोई भी that के बाद कोई head नहीं दे रखा है तो जब head नहीं दे रखा तो हम discuss उस पर क्यों करें हमें ये पता है कि अगर hazard आएगा तो head तो आएगा ही आएगा तो वहाँ पर नहीं है तो हम उससे बात चीत ही नहीं कर रहें उसे हम देख ही नहीं है आगे देखेगा ऐसे ही आप सभी को find out करना है stand tease आपको बता है स्कूल में बोलते थे stand tease attention तो stand मतलब ही बर्फ की first form है और बर्फ की first form को जब आप indirect बनाते तो उससे पहले हमें साम two लगाते है क्योंको उसे इनिफिनिटिव बनाये जाता है two से उसे जोड़ा जाता है तो देखेगा stand से पहले two आना चाहिए इस stand से पहले two आ रहा है क्या बताओ नहीं आ रहा मतलब यह गलत हो जाएगा ठीक है सर जी अब इनको आप चेक कर लिजए अब captain है और आदमी से कह रहा है मतलब भाई जाए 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 अब captain क्या command है भाई या commander साहब है वो तो command करेंगे तो आपसे अर्ज तो नहीं कर सकते नहीं वो चाहेंगे नहीं टोल करेंगे command करेंगे तो इसलिए आपका d वाला right हो जाएगा तो आप इन चीजों को देख करके अपने answer को click किया और आगे बढ़ गए वहाँ पर आपको अपने ज्यान को नहीं दिखाना है क्योंकि समय बहुत कम होता है यहाँ पर यह conditional sentences आया है reported speech में तो सर जी इसे कैसे करेंगे तो देखो सर जी इसको भी करने का एकदम सीधा साधा rule होता है कि अगर conditional आ जाए तो conditional का जो if होता है ना सर वो तो वो का वही रहेगा ठीक बाकी सारे change उसमें होंगे एक तरह से ऐसा नहीं if आ गया तो आप conjunction नहीं लगा रहे नहीं ऐसा नहीं होगा if या weather तो अगर आप ऐसा करेंगे तो वो interrogative को show कर देगा और उपर तो interrogative नहीं है वो तो simple है तो इसलिए if अगर conditional type में दे रखा है तो वो रहेगा अब आप देखेगा मुझे पता है वर्व की first form है here तो यह second में चली जाएगी here हो जाएगा और यह bill दे रखा I will phone you तो bill का बुड हो जाएगा तो मुझे here देखना है और बुड देखना है तो देखो सर्ज यहाँ पर here है लेकिन बुड नहीं है तो पहले वाला गलत हो जाएगा यहाँ पर देखो here तो है नई here होना चाहिए क्योंकि first form segundo form में चली जाते तो यह नहीं हो सकता यहाँ पर here दे बूड है यह हो सकता है यहाँ पर here दे बूड है यह हो सकता है तो अब बस इनको देख लेना है इनमें अगर conditional आ जाए तो आपको conjunction जो है वो that लगाना है लेकिन यहाँ पर कोई भी that बगरा नहीं दे रखा है c वाले में तो c वाला गलत हो जाएगा इसलिए आपका d वाला right answer हो जाएगा क्योंकि that भी है और आगे देखो conditional भी उसने दे रखा है तो यह इस तरीके से हमेंसे देखेंगे चलिएगा आगे बढ़ जाएगा और आगे है जल्दी जल्दी कर लेते हैं where will you be tomorrow I said in case I have to ring you मुझे को यह पता है मैं ज़्यादा ध्यान ही नहीं दे रहा मुझे यह पता है c dc दिवात कि यहाँ पर है वे ना तो वो head में हो जाएगा और यह जो bill है ना यह इसका बुड हो जाएगा तो मुझे बुड देखना है और head देख लेना है ठीक है sir मुझे क्या देख लेना है बुड देख लेना है और head देख लेना है तो देखो इसमें board दे रखा है क्या नहीं दे रखा है इसमें भी board नहीं दे रखा है इसमें भी board नहीं दे रखा है इसलिए मैं यह कह सकता हूँ देखो इसमें board दे रखा है और इसमें head दे रखा है मतलब आपका यह 101% यही वाला है और यही वाला उत्तर है तो देखो कितना जल्दी हमने सही कर लिया सीता से टू मी गिब मी योर फोन मुझे पता है कैन का क्या हो जाएगा कुड हो जाएगा ठीक है और योर जो है मी की पास जाएगा तो मी के according इसका हो जाएगा माई तो यहाँ पर आपको देखना है कुड और माई पहले वाले मी कुड दे रखा का नई इसमें भी कुड नई है और नहीं इसमें तो देखो इसमें कुड है और इसमें माई है मतलब आपको सी वाला रइट अंसर हो जाएगा तो बर्व को ही देखकर के आपको वहाँ पर भी अपने अंसर को सही करना है मुझको एक चीज तो क्लियर है कि यहाँ पर बिवेर ओफ हिम जो दे रखा है वो एक तरह से वो कह रहा है कि मतलब जो फादर है उन्होंने अपने बेटे को वार्न किया चेतावनी दी कि यानि उसको उसे सावधान रहना चाहिए तो सावधान अगर रहा जा रहा है तो मतलब यह चीज तो देखो सभी में कॉमर है तो इस चीज को तो मत देखो आप यह देखो इसमें में चीज क्या कही गई है मुझे पता है इसमें जो में चीज कही गई है वो है बिवेर ओफ हिम ये वाला पार्ट है तो इसमें भी विवेर ओफ हम ही देखना है तो इसलिए आपका ए वाला राइट है नीचे वाले नहीं होंगे उपर वाला होगा क्योंकि उपर वाले के according ही तो उसने indirect बनाया होगा और indirect में वही सब चीज़ें आती है जो direct में होती है तो अर्लियर आएगा तो इस वाले में हैड दे रखा है का नई इसमें हैड नई इसमें हैड नई इसमें देखो हैड है और बिफोर की ज़्यकर अर्लियर है तो कितना जल्दी हम अपने आंसर को टिक कर लेते हैं अब आप इसको देखे 37 को काफी बड़ा question paper है ये बहुत मेनत लगी है इसको type करने में और आप तक इसको पहुंचाने में तो इसलिए जो मेनत लग रही है उसका मान सम्मान करते हुए आप भी पढ़े ज्यान से अब देखे इसमें मुझे पता है could you lend me 100 rupees until tomorrow अब इसको अगर देखेंगे तो भाई कोड़ का तो कोड़ी ही रहेगा ये तो एकदम सही बात है तो कोड़ तो चारो में ही कोड़ दे रखा है तो अब इससे करेंगे कैसे मुझे पता interrogative है तो if या weather आएगा और ये काफी close है आप इतना जल्दी से नहीं पैचन सकते अब एक चीज आपको नजर आ रही होगी और वो क्या रही होगी तो तुमोरो को change करते the next day में तो देखो पहले वाले में तुमोरो को change नहीं किया गया मतलब पहले वाला गलत अब आप आगे देखेगा आगे देखिए सर यहाँ पर लिखा है फरहान आस्ड गीता उसके बाद यहाँ पर conjunction लगेगा वो गीता के बाद में आएगा अब आप यह देखेए यहाँ पर जो conjunction है वो गीता के बाद तो उसने गीता से पहले लिख दिया तो यह गलत हो जाएगा बाकि B और C को देखेंगे तो B और C को देखेंगे तो यह दो को मी आ रहा है फर्स्ट परसन फर्स्ट परसन जाता है सब्जेक्ट के पास फरान तो फरान की according या तो यहाँ पर अगर object है तो या तो यहाँ पर him होगा हिम होगा अगर वो लड़की है तो हर होगा लेकन मी का मी तो नहीं हो सकता तो इसलिए मी की जगें पर हिम आएगा चेंज भी तो करना है ना प्रोणाउन वाला इसलिए आपका B वाला राइट आंसर हो जाएगा ठीक है मैंने यही देखा इन दोनों में अंतर क्या दे रहा है हिम और मी का तो हिम आएगा या मी आएगा वो आप प्रोणाउन के अक्वर्डिंग चेंज कर लेंगे अब आप इसे देखेए का यू कैनोट बात इन दिस सी ये बात नहीं होता है एक्ष्ण में बेध होता है तो मैं इसे बात ही पढ़ रहा हूँ ताकि आपको अलग न लगे यू कैन नोट बात इन दिस सी तो मैं सी में नहीं ना सकते जब आप इसे पढ़ रहे होंगे तो ये मैं आपको दूगा इस सवाल का जब आप इसे आप क्या करेंगे मैं ये देखूँगा बट मैं आपको दो आप्शन तो अलिमिनेट करवा ही देता हूँ ताकि आप थोड़ा सा आपको भी जो आराम से आप मैंचान सकेंगे उसको पता नहीं इस लख रहा है तो इस ये तो इस वाले में वाज नहीं दे रखा है तो पहले वाला तो गलत हो जाएगा बाकी आपर cannot है तो इसका could not हो जाएगा तो could not देखो सर जी लास्ट वाले में cannot दे रखा है तो ये तो नहीं हो सकता है अब बचा आपका या तो B होगा या फिर C होगा अब इन दोनों में से क्या होगा यह आप, यह तो बहुत simple है यार यह देखो, he said to me है न you जो होता है वो object के according change होता है, तो me के according तो I आना चाहिए, तो that के बाद directly के आएगा, you नहीं आएगा, इसकी जगा I आएगा तो that के बाद I आ रहे ने, इसलिए आपका C वाला right answer हो जाएगा, आप भी बनाएंगे तो यही बन के निकल के आएगा आगे देखेगा, जगदी said we passed by a beautiful lake when we went on a trip to Goa, अब यह बताएगा यहाँ पर second form है और second form जाता है, head third form है और आगे लिख रहा है second form, तो यह भी जाएगा, head third form है, तो यह देखो, यहाँ पर जो है, अब आप चेक करेंगे, head third form यहाँ पर देखो, that के बाद यह directly head third form नहीं दे रखा है, तो यह गलत है that के बाद, यहाँ पर देखो, कोई head third form नहीं है, यह भी गलत है मुझे पता है, यहाँ पर भी head third form head past आजाएगा, यहाँ पर head gone आजाएगा, तो आप यह देखो यहाँ पर लेकर है, head past और head gone, यहाँ पर head past, लेकर head gone नहीं है इसलिए, B वाला गलत है C वाला right answer हो जाएगा is that clear, कोई doubt नहीं रहना चाहिए आप सभी के doubts clear होने चाहिए मुझे पता है, expect है यह बर्व की first form है, तो यह change होगा second form है, तो देखो head third form नहीं, directly second form आना चाहिए, तो देखो इन सभी में second form दे रखिए तो अब आप इसे करेंगे, कैसे सर जी यह देख ले ना है, आपको पता है, two के बाद directly बर्व की first form है तो कोई बात नहीं, वहाँ पर भी two के बाद बर्व की first form ही आएगी, यहाँ पर देखो two के बाद have कर दिया है, जो कि गलत है अब बचा b और d अब b और d में क्या change है, यह आप देख लीजेगा सर जी मुझे तो कोई change नहीं लग रहा same है, तो देखो b और d जो है वह same है, इसलिए he told me that he expected me to attend the function तो नीचे भी he told me that he expected me to attend the function b और d same है, ठीक है तो यह आप याद रखे, अब आप इसे देखेंगे, और he said why did not you send your application to me, आपको बता did first form आता, यह change होता, had third form में, तो देखो इस वाले में head third form नहीं है, इस वाले में head third form नहीं है, अब आप इसे देख लीजेगा, आपका a हो सकता है, या फ़र c हो सकता है, मैं देख रहा हूं, मुझे पता है wh के बाद हमें सा subject आता है जब आप indirect बनाएंगे तो यहाँ पर wh के बाद देखो subject दे रखा i, लेकिन यहाँ पर तो head दे रखा है जो गलत है, इसलिए आपका a वाला right हो जाएगा आगे इसे देखेगा, r ing दे रखा तो यह वाजवर ing में चेला जाएगा तो देखो इसमें वाजवर ing नहीं दे रखा इसमें वाजवर ing नहीं दे रखा अब आप इसे देख लीज़ेगा मुझको पता है, you जो है you यहाँ पर दे रखा है तो जो conjunction है whether, इसके बाद eliza आएगा या फर she आएगा तो मुझे यह पता है, कि eliza क्योंकि इसका जो asdic के बाद जो object है, वो इसका पीछे दे रखा है eliza, तो eliza के according वाँ पर she आजाएगा, दो बार eliza eliza नहीं लिख सकते न, तो इसलिए यहाँ पर, जो है वो she आजाएगा, और आपका जो c वाला right answer है वो एकदम सही हो जाएगा is that clear, यहाँ पर आप देख रहे होंगे eliza, weather, she was going to the party the next day, याद रखेगा यहाँ पर weather के बाद she आया ऐसा क्यों आया, क्यों को you जो होता है object according change होता है eliza एक लड़की है, तो लड़की के according हमने वाँ पर she लगा दिया आगे देखेगा, आगे देखो यह भी अच्छा question है, और इसे मैं कैसे change करूँगा, यह देखो bill है, तो जाइज देखो बुड़ आएगा ही आएगा तो बुड़ आप देखेगा, देखो पहले वाले कोई बुड़ नहीं है, और बाकी इसमें भी कोई बुड़ नहीं है, तो B और C को आप देखेंगे, तो आपको समझ में आजाएगा मुझको यह पता है, कि हाव लॉंग एक डबुएच टाइप है तो इसके बाद सब्जेक्ट आना चाहिए तो देखो, यहाँ पर हाव लॉंग के बाद बर्व दे रखिये बुड़ जो के गलत है, इसलिए आपका C हो जाएगा क्योंकि हाव लॉंग के बाद सब्जेक्ट आ रहा है इट, तो डबुएच कोई भी हो, उसके बाद हमें इसा सब्जेक्ट ही आता है ठीक है, याद रखेंगे इन चीज़ों को आप अब आप इसे देख लीज़ेगा डिट बर्व की first form किसमें change होती है बताओ है ठरट फरम है, तो यहां पर हैर ठरट फरम नहीं है यहां पर हैर ठर फरम नहीं है, इसमें भी नहीं है मतलब आपका B वाला right answer हो जाएगा आप चेक कर लोगो, आपका भी वही हैगा जो मेरा है, याद रखे, आप देखेगा कुछ errors आ गई हैं, और इन errors को आप जल्दी से देख ली जएगा, इसमें क्या error है, आप आराम से वीडियो को रोके, समझेगा, आप खुद भी तो errorize करिएगा, कि इसमें क्या गलती हो सकता है, कौन सा बनेगा, तो इन शीनों को थोड़ा भ्यान, देखो, मैंने तो पूरा paper बनाया है, इसलिए मुझे सारी चेनों को पता है, मेरा दमाग वही जाएगा, जो इसका exact answer होगा, तो इसलिए आप अपने मन से सोचके, आपको तो time, आप तो first time देख रहे हैं, मैं तो इस the allegation that he had taken bribes, भईया, education के minister साव है, और उनोंने एकदम जोड़दा तरीके से मना कर दिया, जो उनके उपर आरोब लगे थे, कि आपने bribes लिया है, तो अब आप ही समझे, इसमें कुछ गलती आप उन्हे ज़रा आ रहे है, कि देखेगा, मैं आपको समझाता हूँ, यहाँ पर एक चीज़ समझ रहे होंगे, यहाँ पर फौर नहीं आना चाहिए, मैं थोड़ा ऐसे जूम करदा हूँ, यहीं पर mistake है, बस और कहीं नहीं है, पूरे में, यह वाला पाट है, यहाँ पर फौर नहीं, यहाँ पर off आना चाहिए, अब सर, मुद्दा यह उड़ता है कि off क क्यों आना चाहिए, देखेगा, कभी भी याद रखेगा, जब ही कभी कोई पोस्ट आजाए, कोई पद, और कोई छेतर आजाए, आपको पता है, मिनिस्टर जो होता है, वो एक पोस्ट होती है, ये पद होता है, और education का एक फील्ड होता है, education एक छेतर होता है, शिकचा के चेतर में, तो जब भी कभी पोस्ट आ जाए, और उससे सम्भानित चेतर आ जाए, ठीक है? तो याद रखना, वहाँ पर प्रेपोईशन ओफ लगाया जाता है, मिनिश्टर एक पद हो गया, एजूकेशन एक चेतर हो गया, और इसी आधार पर मैं ऐसे बोल सकता हूँ, इन दोनों को आफ से जोड़ा जाएगा, तो बोलते हैं न, the minister of education, तो याद रखना, कभी भी इस तरह है का, कभी भी कोई भी compound बने, तो उसको आपको आफ से जोड़ना है, the minister of education, मतलब education के मंत्री, ठीक है, पढ़ाई, सिक्षा मंत्री, the minister of education, तो आफ होता है, न के फूर, आगे बढ़ जाएगा, आगे ये बड़ा अच्छा कोशन है, देखेगा, he says, वह कहता है, that he reads novels, to pass away the time, ये वो novels पढ़ता है, अपने समय को गुजारने के लिए, आप इसे जब पढ़ेंगे, तो आपको एक चीज़ समझ में आ रही होगी, कि ये सब तो सही है, लेकिन pass away, ये जो अभे लिख रहा है न, वो गलत है, अभे नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो जो पढ़ता है न, novels, वो सिरफ time pass कन्डी के लिए पढ़ता है, तो pass away का, तो मतलब है किसी का गुजर जाना, कोई खतम हो जाना, मर जाना, तो भाई, वो समय को मारेगा थोड़ी, वो तो उसे pass करेगा, तो pass करेगा, तो बस उसे इतना ही बोलते है, to pass the time, right, I pass the time, pass away the time नहीं बोलते है, ठीक है, अगर समय को व्यतीत करना है आपको, तो pass away नहीं लगाएंगे, वहाँ पर directly pass ही लखेंगे, away नहीं लिखते, तो ये doubt आपको सभी का, clear हो जाना चाहिए, ठीक है, pass away का मतलब होता है, निदन हो जाना, चलिएगा, अब ये नहीं होना चाहिए, वहाँ पर इस चीज़ को ध्यान रखेगा, ये लिख रहा है, और ये देखो, बड़ा ही अच्छा कॉंसेप्ट है, इसे आप जल्दी से बताएगा, लिखा हुआ है कि, नो सूनर डिट दा टीचर, इंटर दा क्लास्रूम, जैसे ही टीचर अध्या पकने क्लास्रूम के अंदर इंटरी ली, और वैसे ही इस्टूएंट जो हो, खड़े हुए, इस सेंटेंस को पढ़ने पर क्या कुछ कोई गलती नजर आ रही है, क्या सर बिलकुल आ रही है, आपको नजर नहीं आ रही है, मुझे जरूर आ रही है, क्योंकि जब आप भारवार उन चीज़ों को लिखते हो, पढ़ाते हो, तो आपको समझ में आता है, कि इस सेंटेंस में क्या गलती बन सकती है, मुझे पता है, नो सुनर में जब भी देखता हूँ न, तो सीधे मेरा नजर जाता है, थोड़ा आगे चल करके, दैन कंजंग्सन है या नहीं, इस पर मेरा ध्यान जाता है, आपको मैं पढ़ाऊ या नहीं पढ़ाऊ, लिकिन ये होता है, नो सुनर के साथ में कंजंग्सन जो चलता है, दूसरे सेंटेंस से पहले ये सबजेक्ट है, इससे पहले हमेशा दैन आएगा ही आएगा, लेकिन इसमें कोई भी दैन नहीं दे रखा, तो इसलिए मैं इसके, जो सी वाला उप्शन है, उसमें मैं इसे गलती कर दूँगा, तो याद रखना, सी में क्या हो जागा, इस्टुनेंट्स गॉट अप के पहले याँ पर दैन आना चाहिए, क्योंकि नो सुनर के साथ में जो अगला जो कंजंग्सन से सेंटेंस को जोड़ा जाता है, इस सेंटेंस को आप तो सभी बता सकते हैं, कि अगर कभी भी किसी सेंटेंस में, कभी भी अगर यह आजाना, यह जो आपको पताना, यहाँ पर जो दैन है, यह दैन नहीं यहाँ पर बट आना चाहिए, क्योंकि नथिंग एल्स और आगे जब इसे कनेक्ट किया जाता है, तो दैन इसे नहीं, यहाँ पर इसे बट से कनेक्ट किया जाता है, तो बट आ जाएगा यहाँ पर, अब इसके बाद यह फिलिंदा ब्लैंक्स है, चलो आज इतनी ही वीडियो को करते है 25 बिनिट्स की, इसके बाद बाकी यह रिमेन गए 57 से लेकर के, 80 कोशन्स मैंने यहाँ पर लिखे हुए है, तो 80 कोशन्स हैं इस पूरे पेपर में, तो कल का जो वीडियो आएगा उसको मिस मत करेगा, रेगुलर आप सभी के लिए इस स्रीज को जो कंटिन्यू किया जा रहा है, तो आप इससे कल देखेगा या फर कुछ समय के बाद आप देख सकते हैं, मिलता हूँ मैं आप उन्हें एक्स वीडियो के साथ, वीडियो को देखने के लिए और रेगुलर पिपर्स लगाने के लिए, तैंक्यू सो मच, विल्कुल भी स्किप नहीं करना है, पूरा सुरू से एंड तक बड़ी है, आप स्पीड बढ़ा करके वीडियो को देखा करें, लेकिन टेस्ट जरूर कर लगाया करें, तैंक्यू!